मंगलवार की सुबह दौलतगंज चौराहे पर हुए एक दर्दनाक हादसे में एक बालिका गंभीर रूप से घायल हो गई, जब बारात लेकर आ रही एक यात्री बस ने उसे अपनी चपेट में ले लिया। बालिका के दोनों पैर बुरी तरह से जख्मी हो गए हैं। उसे गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया। हादसे के बाद यहां लोगों की भीड़ जमा हो गई। दरअसल गरोठ झांसी में रहने वाले धनीराम की बेटी का विवाह ujjain में रहने वाले गोपाल सिंह परिहार के यहाँ होना है। धनीराम अपने परिवारजन और दुल्हन को ओम साई ट्रेवल्स की बस क्रमांक यूपी नौ तीन सी टी एक एक दो सात से लेकर ujjain पहुंचे थे। दुल्हन के भाई मान सिंह के मुताबिक बस तय समय से पहले ujjain पहुंच गई थी। इस कारण रिश्तेदारों को क्षिप्रा नदी में स्नान कराने रामघाट जाना था, लेकिन गलत रास्ते पर चले गए। फिर ट्रैफिक पुलिस से रामघाट जाने का रास्ता पूछा और वापस लौटे। उसी दौरान बस का अगला टायर फट गया और बस अनियंत्रित हो गई। सामने से बालिका साइकिल पर सवार होकर आ रही थी, जो बस से टकराकर अगले टायर में आ गई। बस ड्राइवर ने तुरंत लोगों की मदद से घायल बालिका को बस के नीचे से निकाला और ई रिक्शा से जिला चिकित्सालय में उपचार के लिए ले गया। बताया जा रहा है कि बालिका सुबह परिचित हसन की साइकिल लेकर फूल मंडी दूधतलाई में गुलाब के फूल खरीदने गई थी, तभी बस ने उसे अपनी चपेट में ले लिया। हालत गंभीर होने पर डॉक्टर ने इंदौर रेफर किया है। इस हादसे का लाइव वीडियो सामने आया है। VVS Sengar, city channel, Ujjain.